Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, क्लास टेंथ की इंग्लिश के अंदर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं madam ride the bus chapter से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमारे पास आता है। What was a source of unending joy for Valli, what was her strongest desire. दोस्तों, अनएंडिंग जॉय का मीनिंग होता है जिसकी कोई सीमा ना हो, एक ऐसी खुशी जिसकी कोई सीमा ना हो। तो क्वेश्चन में कह रहा है वली के लिए कौन सा अनएंडिंग जॉय था वो हमें बताना है, यानी उसके लिए कौन सी खुशी थी जिसकी कोई सीमा नहीं थी। What was her strongest desire, उसकी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट इच्छा क्या थी, मजबूत इच्छा क्या थी, वो हमें बतानी है। तो इसका आंसर पढ़ते हैं। The bus was a source of unending joy for her. Valli के लिए बस, यानी जो ट्रैवल करते हैं जिसमें हम बस, वो उसके लिए अनएंडिंग जॉय का सोर्स था, यानी जिसकी कोई सीमा ना हो। वो चाहती थी कि मैं बस में सवारी कर लूँ, बेशक एक बार कर लूँ। तो आगे पढ़ते हैं, मैं आपको आगे बताऊंगा, ये लाइन आएगी। Every time it came from the town it would it would bring a new set of passengers. तो जो बस थी वो शहर से आती थी और शहर से हर बार जब भी आती थी नए पैसेंजर्स को लेके आती थी। The diversity of people, their activity were a treat to watch for Valli. तो वली देखती थी कि बस के अंदर लोग कैसी कैसी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, कैसे एंजॉय कर रहे हैं। Her imagination kept soaring and gradually she nurtured a strong desire to take a ride in the bus at least once. तो पहले तो उसकी इमेजिनेशन थी कि मेरे को बस में सवारी करनी है, लेकिन धीरे धीरे वो उसकी इमेजिनेशन स्ट्रॉन्ग डिज़ायर में कन्वर्ट होगी, यानी एक मजबूत इच्छा में कन्वर्ट होगी, सपने में कन्वर्ट होगी। और वो चाहती थी कि मैं मेरे को बस में सवारी करनी है, बेशक मेरे को एक बार करने को मिले, एट लीस्ट वंस, मुझे एक बार भी करने को मिलेगी तब भी मैं करूँगी, मुझे बस बस में सवारी करनी है। ओके, तो यही थी उसकी अनएंडिंग जॉय फॉर वली, कि उसको बस में राइड करना था, बस में सवारी करनी थी। ओके फ्रेंड्स, ये था क्वेश्चन। उम्मीद आपको अच्छा लगा होगा, आपको पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद, जय भारत।